कल्ब के विरोध में किसान पिछले चार महीने से बैठे हो हैं सरद में आज सरकार ने एक और नया नोटिफेकेशन FCI ने निकाल दिया है कि सरकारी प्रिक्योमंट जो हमारे देश के हमारे राजे की एकॉनमी जिस पे डिपेंडन्ट है वो सरकारी प्रिक्योमंट FCI नहीं से करेगी जो किसान अपने लैंड रेकॉर्ड अपलोड करेंगे मैं उस राजे से आती हूं साथ जहां पे 40 फीस्दी वैसे लोगे जिनकी जमीने नहीं है कोई अपने राजे से बाहर गया है तो अपना जमीन ठेके में दे देता है कोई विदेश में बैठा है वो अपना जमीन ठेके में दे देता है उसके पास जमीन नहीं है किसी जमीन दार से लेके देता है अब FCI के सरकुले के हिसाब से जब तक वो लैंड रेकॉर्ड अपलोड नहीं करेगा FCI सरकारी खरीद नहीं करेगी तो ये 40 फीस्ती ये बेजमीन वाले किसान कहा जाएं ये नई नई चीज़े दूसरी बात सर ये कह रहे हैं विकल्प दिया है हमारे स्टेट का APMC Act क्लिरली 2003-13 से किसान को ये राइट देता है कि वो कमिशन एजट के थ्रू बेचे या डिरेक बेजे ये कहते हैं FCI Act में ये कोई संशोदन नहीं करेंगे स्टेट एक्टे इंटर्फियर नहीं करें ये डारेक्ट इंटर्फियरंस है फेडरल स्ट्रक्चर के हर एक चीज़ में इंटर्फियर करके जो अच्छा घाजा चल रहा है उसका तो तोड़ने के काम कर रहे हैं के साथ काम करा करती थी मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आज वो कैसे भूल गए हैं कि इस देश की प्रतिबता है इस देश की जन्ता की संकल्फ है कि इस देश में पारदर्शी वेवस्ताय हो इस देश में गलत कामों को रोका जाए और उसी के तहर पूरे देश में आज FCI की procurement बहुत अच्छी तरीके से चल रही है देश भर के किसान अपनी मूल, अपनी उपज का मूल सीधा सरकार से लेते हैं, डिजिटली लेते हैं मात्र एक राज्यए है, जहां पर वो कहते हैं किसान को पूरी मूल नहीं देंगे, हम किसान के खाते में पैसा नहीं डालेंगे और उसके पीछे क्या हित हुए, क्या उसके पीछे उनकी परिकल्पना है, क्या वो किसानों का पैसा खड़पना चाहते हैं, क्या वो किसानों को पूरी मून नहीं पहुचाना चाहते हैं मैं समझता हूँ कि हमें पूछ से के बदले जैसे पहले वो राजय सरकार को पूछा करती थी वैसे वो राजय सरकार को पूछे के आज पारदर्शी व्यवस्ता मोधी सरकार किसानों के हिट में ला रही है मोधी सरकार किसानों को पूरा दात दिला रही है और रही बात लैंड रेकॉर्ड की किसानों से ही तो खरीदेंगे जो इसकी भी लैंड है लेकिन लेंड रेकॉर्ड नहीं अपडेट करना लेंड में कितना उपज हुआ है याखिर जमीन का उपज तो पता चलेगा ऐसा तो नहीं हो सकता कि दो एकर जमीन पे कितना भी अनाज उख सके मैं सबता हूँ मान्या सांसत को आपके माध्यम से बताना चाहूंगा एक अच्छी इमानदार पारदर्शी व्यवस्ता किसानों के हित में किसानों को पूरा पैसा मिले और गलत जगा इस देश के करदाताओं का पैसा ना जाए यह हम सब की सामोई जिम्हेंदा कि क्यूशन न नमबर टू-जिरो टू मानने बंदा